Motor vehicle amendment bill और जो कानून बन गया एक नया 2019 में, आखिर उसके अंदर आने वाले जो कार एक्सीडेंट्स हैं, आपकी अगर गाड़ी से या आपकी बाइक से या किसी और वाहन से किसी की दुर्घटना हो जाती है तो वो किस प्रकार की लाइबिलिटी में आएँगे? वो सिविल लाइबिलिटी में आएँगे या क्रिमिनल लाइबिलिटी में आएँगे या टॉर्शियस यानी टॉर्ट की लाइबिलिटी में आएँगे? जरा इस वीडियो में नेचर के बारे में समझते हैं। अगर आपको पूरी जानकारी चाहिए, पहली रिक्वेस्ट, वीडियो अंत तक जरूर देखें। आप शुरुआत कर रहे हैं online legal advice ashokpandey के साथ। चलिए बात करते हैं आखिर ये सिविल लाइबिलिटी में, क्रिमिनल लाइबिलिटी या टॉर्ट लाइबिलिटी में आएगा। सबसे पहले जो भी मामले जो एक्सीडेंट से संबंधित होंगे, रोड एक्सीडेंट से संबंधित होंगे, उसे एक तरीके से यदि आप माने तो काफी सारे देशों में इंक्लूडिंग हमारे देश में उसे सिविल रॉन्ग समझा जाता है, यानी कि सिविल क्रिमिनल ऑफेंस है। सिविल क्रिमिनल ऑफेंस में क्यों कह रहा हूं? Because it is quasi civil and quasi criminal, दोनों दोनों है, ये क्रिमिनल भी है सिविल भी है, दोनों प्रकार की लाइबिलिटीज इसमें आ जाती हैं। सबसे पहला, क्योंकि आपका इंटेंशन नहीं होता, आप जानते नहीं सामने वाले व्यक्ति को, लेकिन उसके बावजूद अगर आपकी गाड़ी से, आपके वाहन से उसकी दुर्घटना हो जाती है, उसकी मौत हो जाती है, उसके हाथ पैर टूट जाते हैं, तो क्योंकि आपका एक तो इंटेंशन नहीं था और अनजाने में ऐसी घटना हुई, तो इस वजह से इसे सिविल रॉन्ग में लाया जाता है। सिविल रॉन्ग में इस वजह से भी लाया जाता है क्योंकि अब जो आपने डैमेजेस किए वो कैसे डैमेजेस अब वो क्लेम करेगा। आपने उसका पैर तोड़ दिया, इसका मतलब उसके परिवार वाले या वो व्यक्ति आपके पैर तोड़ने की बात तो करेगा नहीं, या कोर्ट में जाके आपके पैर तोड़ने की, अ, अ, प्रेयर तो कोर्ट से करेगा नहीं। दूसरी बात, अगर आपने उसकी जान ले ली तो वो बदले में आपकी जान लेने की प्रेयर तो कोर्ट से करेगा नहीं। तो इस वजह से इट इज सिविल रॉन्ग, जहां पर वो कंपनसेशन ले सकता है, कंपनसेशन यानी मुआवजा। जी हाँ, अब गलत तो हुआ, उसकी भरपाई नहीं है, लेकिन फिर भी इन टर्म्स किस दूसरे मीन से या किस दूसरे तरीके से उसकी भरपाई की जा सके वो है फाइनेंशियल मोड। तो इस वजह से इसे सिविल रॉन्ग ज्यादा समझा जाता है। अब क्योंकि दूसरी महत्वपूर्ण बात यह है कि एक्सीडेंट अपने आप तो हो नहीं जाते, कई बार ऐसी बात होती है कि आपके बच्चे जो 18 साल से कम है आपकी गाड़ी लेके जाते हैं, वो एक्सीडेंट कर देते हैं, या आप शराब पीकर गाड़ी चला रहे होते हैं, एक्सीडेंट हो जाता है, या आप नेग्लिजेंटली ड्राइव कर रहे होते हैं, आपको मालूम है यू टर्न ऐसे लेना है बट आपने किसी और तरीके से ले लिया तो एक्सीडेंट हो जाते हैं। आपको मालूम है कि सिग्नल अभी रेड है, आपको जंप नहीं करना है, लेकिन फिर भी आप अपनी जिंदगी के कुछ चंद सेकंड बचाने के चक्कर में गाड़ी की रफ्तार तेज कर देते हैं, सामने वाले को ठोक देते हैं, तो ये नेग्लिजेंट बिहेवियर है जो कि क्रिमिनल लॉ में डिस्क्राइब है। आईपीसी इंडियन पिनल कोड जो क्रिमिनल लॉ है उसके अंडर इन सारी चीजों का प्रावधान दिया गया है। मैं सेक्शंस के बारे में विद डिटेल क्या पनिशमेंट है आपको वो भी बताऊंगा। फिलहाल क्योंकि हम नेचर की बात कर रहे हैं कि यह सिविल रॉन्ग है या क्रिमिनल रॉन्ग है, उसके ऊपर हम लोग ज्यादा एम्फेसिस करेंगे, फोकस करेंगे। दूसरी बात ये, जिसका आपने एक्सीडेंट कर दिया वो क्या, अब वो क्या करेगा, वो कंपनसेशन क्लेम करेगा। कंपनसेशन क्लेम करने के लिए आपको कहां जाना पड़ेगा? मोटर व्हीकल एक्ट जो कानून है उसके दायरे में एक अलग से अथॉरिटी बनाई गई है जिसे हम कह सकते हैं एक तरीके का कोर्ट है, इसे हम ट्रिब्यूनल भी कहते हैं। जी हाँ, और इस ट्रिब्यूनल का क्या नाम है? M A C T, motor vehicle claim tribunal. क्या बोलते हैं? एम ए सी टी का मतलब होता है मोटर व्हीकल क्लेम ट्रिब्यूनल। तो जो मोटर व्हीकल क्लेम ट्रिब्यूनल है वहां पे आप जाएंगे और मुआवजे की रकम का क्लेम करेंगे। कितना होता है? मान लीजिए मेरा कोई अगर एक्सीडेंट कर लेता है, मेरे हाथ पैर खराब हो जाते हैं, तो इस कंडीशन पर जो मैं क्लेम करूंगा उसका पूरा शेड्यूल बनाया गया, उसकी पूरी लिस्टिंग बनाई गई है, उसमें कितना कंपनसेशन अवार्ड करना चाहिए वो दो तीन फैक्टर्स के ऊपर डिटरमाइन करता है। पहला, मेरी उम्र क्या है। अगर मेरी उम्र 30, 32, 35 वर्ष के बीच में है तो मुझे ज़्यादा कंपनसेशन मिलेगा। 25 से लेकर के 30 या 35 वर्ष के बीच में है, ज़्यादा कंपनसेशन मिलेगा। अगर मेरी उम्र 60 के बाहर है, 65 साल है या कुछ, तो मेरी ज़िंदगी के कुछ और साल बचे हैं तो कंपनसेशन कम हो जाता है। दूसरी बात, अगर मैं डॉक्टर हूं, अगर मैं वकील हूं, अगर मैं ऐसा प्रोफेशन में हूं या ऐसी कंपनी में ऐसे काम कर रहा हूं जहां पर मेरी सैलरी काफ़ी ज़्यादा है, मैं 5 लाख, 10 लाख, 3 लाख, 4 लाख रुपए हर महीने कमा रहा हूं, तो जो सामने वाला व्यक्ति है, क्योंकि उसने मुझे आर्थिक के साथ में शारीरिक जो नुकसान पहुंचाया उसे काफ़ी भारी पड़ सकता है। आप किसी गरीब व्यक्ति का एक्सीडेंट करेंगे तो जो कैलकुलेटर है मोटर व्हीकल एक्ट का वो अलग कैलकुलेट करके देगा। आप अगर किसी प्रोफेशनल का एक्सीडेंट कर देंगे तो वो ज़रा थोड़ा भेदभाव है। जी हाँ, तो इस वजह से वो जो कैलकुलेटर है अपने हिसाब से वो मॉडिफाई होता रहता है। आप अगर स्त्री का या पुरुष का या बच्चे का एक्सीडेंट करेंगे तो वो कैलकुलेटर अपने हिसाब से थोड़ा फ्लक्चुएटिंग है, ऊपर नीचे होता रहता है, और बाकी जो बचा हुआ कैलकुलेटर जो काम अपना छोड़ देता है वो काम करता है कौन? वो काम करता है जज, वो काम करता है कोर्ट, और ये कोर्ट का डिस्क्रिशनरी पावर है कि उस कंपनसेशन को ऊपर या नीचे कर सकती है। अगर मान लीजिए जो सबॉर्डिनेट कोर्ट है या एमएसीटी है, अगर वो आपको कोई क्लेम या कंपनसेशन या मुआवजा देता है, अगर आपका कोई एक्सीडेंट हो गया और आप अगर उससे हैं नाखुश, तो आपको क्या करना पड़ेगा? उसकी अपील करनी पड़ेगी। जो हायर कोर्ट है वहां पर आप जाएंगे और उसकी करेंगे आप अपील। तो ये एक तरीके से आप समझें, यदि हम नेचर की बात करें कि जो मोटर व्हीकल एक्सीडेंट से संबंधित मामले होते हैं, अगर रोड में चलते हुए किसी का एक्सीडेंट हो जाता है तो ये मामले किस कानून के अंतर्गत आएंगे? तो मोटर व्हीकल जो एक्ट है 2019 का उसके अंदर तो आएंगे ही आएंगे, साथ में ये क्रिमिनल के साथ सिविल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी सामने वाले व्यक्ति जिसने एक्सीडेंट किया उसके ऊपर लागू कर देते हैं। तो आईपीसी भी लागू होगी। जी हाँ, 1860 का जो हमारा कानून है इंडियन पिनल कोड, जो क्रिमिनल लॉ से संबंधित है, वहां पर आपको सजा भी हो सकती है, यानी इंप्रिजनमेंट हो सकती है, और इसके साथ जब आप जेल जाएंगे पैसे भी आपके जाएंगे, जेल भी आपको जाना पड़ेगा। इस वजह से बहुत ज़रूरी है गाड़ी ध्यानपूर्वक सावधानी से चलाएं, जिंदगी के कुछ सेकेंड आप ना बचाएं, और इसके साथ साथ हमेशा गाड़ी का इंश्योरेंस रखें। इससे कभी गलती से, आपसे मुझसे गलती किसी से भी हो सकती है, अगर गलती हो भी गई तो रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी होगी? जो भी क्लेम है, जो डैमेजेस हैं, जो अपोजिट पार्टी या थर्ड पार्टी को देने की जो जवाबदारी जिम्मेदारी है वो डैमेजेस देने की जवाबदारी इंश्योरेंस कंपनी की है। तो एट द टाइम आपको अगर ऐसी कोई गलती हो भी जाती है इन फ्यूचर, तो उस कंडीशन पर जो क्रिमिनल पनिशमेंट है वो तो दूसरी बात है, बट फिर भी जो सिविल रॉन्ग है, जो आपको कंपनसेशन देना पड़ेगा, मुआवजा देना पड़ेगा, उससे आप बच सकते हैं। और इस वजह से ज़रूरी है कि आप कुछ पैसे ना बचाएं, आप इंश्योरेंस अपनी गाड़ी का ज़रूर करवाएं। कोशिश करें कि आप थर्ड पार्टी इंश्योरेंस रखें, जो कि मैंडेटरी है 2015 के बाद जो कानून में अमेंडमेंट हुआ था और 2019 में भी। आपको ये जो नेचर के ऊपर मैंने डिस्क्राइब किया, अगर आपको जानकारी पसंद आई हो तो आपको लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है। साथ ही साथ नए हैं कानूनी लेटेस्ट इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको इसी चैनल के माध्यम, online legaladvice के माध्यम से मिलते रहेंगे। आप शुरुआत कर रहे थे और ख़त्म कर रहे हैं अशोक पांडे के साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आप मुझे डायरेक्टली बात करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं। इसके लिए आपको अपॉइंटमेंट बुक करना पड़ेगा। डिस्क्रिप्शन इस वीडियो के लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डला हुआ है, साथ ही व्हाट्सएप नंबर भी आपको हमारी स्क्रीन पर डिस्प्ले हो रहा होगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, जो रहेगा हमारा पार्ट 4। तब तक के लिए आप सभी रखें अपना।